Hey guys, welcome everyone. कैसे हैं आप सब? बढ़िया बढ़िया होंगे ऐसे मैं उम्मीद करता हूँ। rpsc 1st grade का जो है उसकी तैयारी आप लोगों की अच्छी चल रही होगी, और क्योंकि कल जो है वो लास्ट डेट भी ख़त्म हो गई है फॉर्म भरने की, तो अभी पूरी तरीके से इसमें लग जाइएगा क्योंकि कंपटीशन बहुत हार्ड रहने वाला है। अगर पीछे वाले अटैम्प्ट की भी बात करें तो पीछे वाले अटैम्प्ट के अंदर जैसे 118 कैंडिडेट उन्होंने सेलेक्ट किए थे, कट ऑफ 297 है आउट ऑफ 450, मतलब अच्छे खासे मार्क्स। अगर बात करें परसेंटेज में तो 297, 66% जो है वो कट ऑफ, अच्छी खासी कट ऑफ है। और पिछले अटैम्प्ट के अंदर बात करें तो लगभग कैंडिडेट जो सेलेक्ट हुए थे, सॉरी जिन्होंने अप्लाई किया था, वो लगभग 36,000 के आसपास थे, 36,197 ऐसे कुछ थे। तो इस बार के जो टोटल एप्लीकेशन से कितने भरे गए हैं वो अभी तक तो आए नहीं है, मैंने अभी जस्ट चेक किया, अभी तक जो है वो शो नहीं हो रहा है आरपीएससी की साइट पे, जो कि एक दो दिन के अंदर शो होने लगेगा तो मैं आपको वो ज़रूर बताऊंगा। तो 130 स्टूडेंट जो है वो सेलेक्ट करने हैं उनको, अगर हम रफली भी माने तो 50,000 फॉर्म जो है वो इस बार भरे जाने हैं, लगभग इससे ज़्यादा ही होंगे क्योंकि 36 पिछली बार थे तो 2018 के बाद में काफ़ी टाइम हो गया है। तो 130 डिवाइडेड बाय 50,000 मतलब 1000 स्टूडेंट में से 2.6 स्टूडेंट जो वो सेलेक्ट होंगे, 1000 में से 2.5 स्टूडेंट जो वो सेलेक्ट होने वाले हैं। तो कंपटीशन का लेवल तो आपको समझ आ ही रहा है कि कितना हार्ड होने वाला है। अब ऐसे कंपटीशन के अंदर आपके जो डिसीजन है वो इस तरीके से होने चाहिए कि आप First Grade बनने के लायक हो। समझ पा रहे हैं बात? आप उस तरीके से पढ़ें, उस तरीके से रिवीजन करें। और अगर आपने क्लासेज वगैरह नहीं करी है, अभी तक नहीं क, क, देखी है, तो उस केस के अंदर आप उसे जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने की कोशिश करें। संडे तक कोशिश करें कि उसे आप कंप्लीट करें। मंडे से हम रिवीजन जो वो शुरू करेंगे। मैं पहले टेलीग्राम पे बता दूंगा आपको एक टॉपिक, आपको उस टॉपिक को तैयार करना है और उसके बाद में उसको हम जल्दी से क्विक जो रिवीजन है वो करने की कोशिश करेंगे 15-20 मिनट के अंदर, ताकि फिर उसको आप वापस समराइज कर पाओ और उसके ऊपर बुक्स जो है वो पढ़ना चाहो वो पढ़ सको। अब इसमें कुछ स्टूडेंट जो ये भी पूछते हैं कि सर इलेवन ट्वेल्थ की बुक जो है वो करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। अब इसमें मैं आपको कुछ नहीं बताऊंगा, आपको खुद को कंपटीशन दिख रहा है। इस कंपटीशन में आप जितना ज़्यादा एफर्ट देंगे उतना आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। भाई आपको खुद को समझ आ रहा है कि 50,000 लोगों में से सिर्फ 130 लोगों को सेलेक्ट करना है, तो लेवल ऑफ कंपटीशन तो आपको समझ आ ही रहा है। फिर इसके बाद में अगर आप ये पूछते हैं कि इलेवन ट्वेल्थ के बुक सर आपने उनके पीडीएफ अपलोड कर लिए, वो पढ़ें कि नहीं पढ़ें, वो आपके ऊपर है भाई। देखो इसके ऊपर तो आप खुद निर्णय लें, मेरे हिसाब से तो पढ़ना ही चाहिए, इस कंपटीशन के अंदर तो पढ़ना ही चाहिए जिस बुक से जो बुक्स आपको पढ़ानी है उस उन बुक्स से तो क्वेश्चन पूछे ही जाएंगे। First grade का मतलब आप उन्हीं बुक को पढ़ाओगे, तो जिन बुक को आप पढ़ाने वाले हैं उनसे तो क्वेश्चन सबसे ज़्यादा पूछे ही जाने चाहिए और पूछे जाते भी हैं। मैंने पेपर डिस्कशन जो है वो भी डाला था, उसके अंदर भी मैंने बताया था कि इलेवन ट्वेल्थ से सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो पूछे गए थे। पुराने पेपर जो है वो भी मैं अपडेट कर दूंगा। एमसीक्यू जो है वो काफ़ी अपडेट कर दिए गए हैं अकाउंटिंग के अंदर, कॉस्ट और बाकी के जो है वो एफएम और स्टेट्स के मैं जल्दी ही एमसीक्यू जो वो आपको अपडेट करवा दूंगा। तो एमसीक्यू भी प्रैक्टिस करना शुरू कीजिए। अब जो है वो इस तरीके से कीजिए कि अभी जो भी है आप इस संडे तक जितना आपका पोर्शन बाकी है वो कंप्लीट कीजिए। फिर नेक्स्ट जो है वो इस तरीके से कीजिए कि एक चैप्टर को जब आप करो तो कंप्लीट करके छोड़ो। रिवीजन क्लास जो वो मंडे को जैसे दस बजे से मैं पहले पहले अपडेट कर दूंगा और कौन से सब चैप्टर की डालूंगा वो भी मैं आपको पहले टेलीग्राम पे बता दूंगा। जो भी क्लासेज होगी वो आपके कोर्स के अंदर ऐड कर दी जाएगी रिवीजन क्लासेज। आपको क्या करना है, पहले एक बार खुद से पढ़ना है, फिर रिवीजन क्लास देखनी, फिर आपको जो समरी नोट्स क्लास के अंदर है मैं अपडेट जरूर कर दूंगा, लेकिन मैं चाहूँगा ये मेरी पर्सनल मेरी दिल इच्छा रहेगी कि वो आप खुद अपने हाथों से लिखें, ताकि एक बार आप उन चीज़ों को लिखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा। क्लियर है? मैं रिवीजन में क्या क्या कवर करके, हालांकि मैं ज़्यादा लंबा ड्यूरेशन की क्लास नहीं लूँगा, पंद्रह बीस मिनट की लूँगा, उसके अंदर सारे इंपॉर्टेंट जो इलेवन ट्वेल्थ के बुक्स के अंदर है वो पॉइंट कवर करने की कोशिश करूँगा, और उसके अलावा जो एडिशनल पॉइंट जो मेरे हिसाब से लगता है कि जहाँ जहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जो रेफरेंस बुक्स के हिसाब से जो वहाँ से क्वेश्चंस ज़्यादा पूछे जाते हैं और जो पुराने पेपर के हिसाब से जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो सब कवर करके मैं पंद्रह बीस मिनट के अंदर एक चैप्टर को जो वो रिवाइज करने के लिए आपके लिए अपडेट करूँगा। समरी नोट्स भी मैं आपके लिए अपडेट कर दूंगा, लेकिन उसमें आप समरी नोट्स जो खुद से ज़रूर बनाएं, उससे आपको फ़ायदा मिलेगा। उसके साथ ही मैं आपके एमसीक्यू जो है वो अकाउंटिंग के मैंने अपडेट कर दिए, बाकी के भी जो है वो अपडेट कर दूंगा मैं जल्दी से। उसी के साथ आप एमसीक्यू जो वो प्रैक्टिस करना शुरू कर दें, ताकि एक चैप्टर जब कंप्लीट करें तो उसे पूरे तरीके से हंड्रेड परसेंट जो वो कंप्लीट करें। क्लियर है? सर इलेवन ट्वेल्थ की जो सीरीज आपने शुरू की थी तो जो Junior Accountant के लिए, और आपने इसे First Grade के अंदर भी अपडेट किया था, क्या उसे हमें देखना चाहिए या नहीं देखना चाहिए? तो उसमें मेरी राय है कि आप उसे इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स को पढ़ें, क्योंकि अगर आप वो देखेंगे तो उसमें आपको ज़्यादा टाइम कंज्यूम होगा और आपका सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा है। और इलेवन ट्वेल्थ की बुक्स आप अगर First Grade की तैयारी कर रहे हैं तो आप वापस पढ़ेंगे तो आसानी से उसे कवर कर लेंगे, जल्दी से कवर कर लेंगे। तो मेरे हिसाब से लेक्चर्स के अंदर उतना टाइम जो है वो आप ना लगाएं, आप जल्दी से जल्दी उसे पढ़ के कंप्लीट कर सकते हैं। समझ पा रहे हैं बात? तो आप उसे पढ़ के कंप्लीट करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आपको लगता है कि आपको डाउट आ रहे हैं तो उस केस के अंदर ज़रूर आप जो है वो लेक्चर्स देखें। बाकी इलेवन ट्वेल्थ की जो बुक्स आप खुद से सेल्फ से पढ़ेंगे तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा, क्योंकि टाइम कम है और जितने नंबर ऑफ रिवीजन ज़्यादा होंगे उतना आपको फ़ायदा मिलेगा। क्लियर है? तो इस संडे तक आप जो भी है अपना पोर्शन जितना बाकी है उतना सारा कवर कर लें। नेक्स्ट मंडे से हम अपनी जो रिवीजन क्लासेज हैं वो शुरू करने वाले हैं, तो तैयार हो जाइए पूरे अच्छे से, अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए, जितना एफर्ट दे सकते हैं उतना दीजिए। नई भर्ती 2018 के बाद 2022 है, चार साल तो देख आपको दिख ही रहे हैं, तो इसका मतलब आगे भी चार साल जो वो ये चले जाएंगे। चार साल मतलब कि कईयों का कैरियर जो उसमें चला जाता है। भाई जो पच्चीस छब्बीस के वो तीस के अंदर वो कहीं ना कहीं तो सेटल होना ही पड़ेगा। अगर आप चाहते हैं कि आप गवर्नमेंट जॉब के लिए और First Grade के लिए एक आसान भरी ज़िंदगी आप आराम से निकालें और आप फाइनेंशियल इंडिपेंडेंट वगैरह रहें, तो उस केस के अंदर अगर पचास हज़ार में से एक सौ तीस स्टूडेंट सेलेक्ट होने वाले हैं तो उसके लिए एक सौ तीस को जो भी सेलेक्ट होंगे वो मेहनती ही होंगे। मेहनत करनी होगी आपको, अपना हंड्रेड परसेंट एफर्ट जो वो देना है उसे दीजिए। एक ही बात कह के मैं अपना जो है ये सेशन ख़त्म करूँगा। अगर आप एग्ज़ाम देने गए उस वक्त आपके दिमाग के अंदर ये आ रहा है कि यार थोड़ा और पढ़ लेता, तो आपका एग्ज़ाम क्लियर नहीं होगा। और अगर जिस दिन आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं आपके दिमाग में ये आ रहा है कि मेरी जो मैक्सिमम लिमिट थी मैं इससे ज़्यादा नहीं पढ़ सकता, ये मेरी मैक्सिमम लिमिट थी, मैं इतना ही पढ़ सकता हूँ, तो आप एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं। समझ पा रहे हो? तो कर सकते हैं। अगर मैक्सिमम पे नहीं पहुंचे तब तो आप हंड्रेड परसेंट नहीं करेंगे, लेकिन मैक्सिमम पर पहुंचे तो उस केस के अंदर बहुत ज़्यादा चांस है कि आप एग्ज़ाम जो वो क्रैक कर लेंगे। क्लियर है? ये सारी बातें हैं। तो आपकी जो भी क्लासेस वगैरह जितनी बाकी है आप उन्हें जल्दी से जल्दी कंप्लीट कीजिएगा। और जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग नया जो ऐड हुआ है उसे मैं अपडेट कर दूंगा एक दो दिन के अंदर, तो संडे तक आपका सब अपडेट हो जाएगा। उसके बाद में मंडे से हम रिवीजन शुरू करेंगे और मैं चाहूँगा कि आप रिवीजन मेरे साथ ही करें। क्लियर है? जो मैं टेलीग्राम पे टॉपिक भेज दूंगा आप उसे पहले पढ़ें, फिर उसके बाद में उसकी रिवीजन क्लास देखें, फिर उसके बाद में अगर आपने पहले उसकी डिटेल क्लास नहीं देखी, डिटेल क्लास देख के उसको पढ़ के फिर जो वो समरी देख के फिर समरी नोट्स बना दीजिए, फिर उसके एमसीक्यू ट्राई कर दीजिए ताकि वो चैप्टर आपका कंप्लीट। फिर उसको आपको दोबारा जब करोगे तो सिर्फ रिवीजन नोट्स जिसको पढ़ने में हार्डली आपको दस मिनट लगेंगे एक चैप्टर के लिए, और जो एमसीक्यू आपके गलत होते हैं उनको टिक कर दीजिएगा ताकि उनसे कुछ पॉइंट बनता हो तो उसे या तो शॉर्ट नोट्स के अंदर, समरी नोट्स के अंदर लिख दीजिएगा ताकि आपको उन चीज़ों को ध्यान रहे। चीज़ें समझनी भी पड़ती है, चीज़ें याद भी करनी पड़ती है, सिर्फ समझने से भी काम नहीं बनता है। कई चीज़ें आपको ऐसी भी होगी जो याद करनी होगी, कौन सी थ्योरी किसने दी है तो वो याद करनी होगी। क्लियर है?
रेशियो एनालिसिस है, आपने समझा बहुत अच्छे से, लेकिन उसके बाद भी याद करना जरूरी है तो जरूरी है। क्लियर? बहुत बहुत धन्यवाद। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें, पढ़ते रहें।